नमस्कार, रागगीरी वीकेंड इंटरव्यू सीरीज में आप सभी का स्वागत है। ये साल 2022 का आखिरी इंटरव्यू है और ये हमारा सौभाग्य है, बल्कि परम सौभाग्य है कि आज जो कलाकार हमारे इस मंच से जुड़ रहे हैं हमें आशीर्वाद देने के लिए, वो कलाकार भारत में ही नहीं बल्कि पूरी समूची दुनिया में, पूरे विश्व में बांसुरी का पर्याय माने जाते हैं। मैं हमेशा कहता हूं कि बांसुरी को अगर कालखंडों में विभाजित किया जाएगा तो पहला कालखंड निश्चित तौर पर पंडित पन्नालाल घोष जी का होगा और दूसरा कालखंड होगा pandit hariprasad chaurasia जी का। मैं बेहद विनम्रता के साथ बिल्कुल हाथ जोड़ते हुए पंडित जी का स्वागत करता हूं। समय उनके पास कम था, बावजूद इसके वो हमारे साथ जुड़े, वो हमें स्नेह देंगे, इसके लिए अग्रिम धन्यवाद देते हुए पहले प्रश्न पर आता हूं। पंडित जी, बचपन हर किसी का होता है और ये मेरा बड़ा पसंदीदा सवाल भी है। और जब भी कोई मूर्धन्य कलाकार, जब भी कोई एक ऐसा कलाकार जिसकी लंबी संगीत साधना रही हो, वो हमसे जुड़ता है, तो मैं उससे बहुत ही उत्सुकता के साथ, बहुत ही जिज्ञासा के साथ पहला प्रश्न यही पूछता हूं कि बचपन कैसा था, बचपन की कौन सी यादें अब भी ताजा हैं। आप भी जरा चलिए ना अपने बचपन में और हमें बताइए कि आपका बचपन कैसा था।
भाई ये तो सही बात है, बचपन कौन कैसे भूल सकता है। बचपन की जो यादें हों सारा जीवन याद रहती है और उसका कभी आनंद आता है, कभी दुख भी होता है और कभी बहुत ही बहुत ही खुश होता हूँ कि हमारी माँ मुझे गोद में बिठा के दूध पिलाती थी, सर में तेल लगाती थी, प्यार करती थी और फिर सुलाती थी अपने छाती से लगा के। तो ये सारी बातें कहाँ चलेगी और इसका जो आनंद है पूरी जिंदगी भर मैंने उठाया, सभी उठाते हैं।
बिल्कुल पंडित जी, और हमने तो आपके बचपन की वो कहानियां भी सुनी हैं, वो किस्से भी सुने हैं जब आप चोरी से आपने बांसुरी सीखना शुरू किया था और फिर देखिए वो सफर कहाँ तक पहुंचा और दुनिया भर में जो आपको प्यार मिला, सम्मान मिला, आज पता नहीं कितने लोग आपके शिष्य हैं, आपसे सीख कर पूरी दुनिया में बांसुरी का आपका प्रचार प्रसार नाम बढ़ा रहे हैं। सब शाखाएं हैं एक तरीके से आपकी, आप, आप एक वृक्ष की तरह से हैं और ये शाखाओं की तरह से निकले आपके ढेर सारे शिष्य हैं जो पूरी दुनिया में फैले हुए हैं। लेकिन अब बहुत सामान्य सा एक प्रश्न आपसे पूछना चाहता हूं।
कि अब जब आप अपने शिष्यों को सिखाते हैं, उनको बताते हैं, तो संगीत साधना के साथ-साथ ये बताते भी होंगे आप कि एक अच्छा कलाकार बनने के लिए एक अच्छा इंसान होना कितना जरूरी है।
कलाकार की बात छोड़ दिए, आप दुनिया में कोई भी किसी प्रकार का भी रिस्पॉन्सिबल जॉब हो या रिस्पॉन्सिबल काम हो या भगवान ने उसी के लिए उस व्यक्ति को बनाया हो, तो एक अच्छा इंसान अगर होगा तो उसकी और खुशबू बढ़ेगी, उसकी और चमक बढ़ेगी, उसके जीवन में उनको जहाँ भी खड़े होंगे लोग दर्शन करेंगे, उसको बहुत प्यार करेंगे। अगर आदमी उस, उसमें ज़रा से पीछे हटा और लोग देखेंगे नहीं उसको। तो मुझे ऐसा लगता है कि उस शख्सियत को, कोई भी शख्सियत हो, अच्छा इंसान होना बहुत आवश्यक है।
पंडित जी, हमने आपसे आपके बचपन की बात की, आप एक अच्छे कलाकार के लिए अच्छा इंसान बनना कितना जरूरी है, इस विषय पर भी आपकी राय जानी। बहुत लंबा सफर रहा है आपका और इस लंबे सफर में तमाम आपने दिन देखे हैं। बचपन का जिक्र जैसे मैंने पिछले सवाल में किया था कि आपने जिस तरह से सीखना शुरू किया, फिर जिस तरह से आप माँ को अपनी याद कर रहे थे और फिर माँ जल्दी चली गई थी आपको छोड़ के, वहां से जो सफर शुरू हुआ वो आज कामयाबी की, बुलंदी की, शोहरत की, प्यार की, सम्मान की उस, उस क्षितिज पर है, उस जगह पर है जहां उसका एक अलग मुकाम है। लेकिन क्या आपकी भी कुछ ऐसी ख्वाहिशें हैं जो अधूरी रह गईं?
बहुत सारी ऐसी इच्छाएं जो अधूरी रह गई। जैसे कहना चाहिए, मेरी माँ को पाँच साल का था, मुझे छोड़ के चली गई, तो बहुत सारी इच्छाएं थी। उसके अलावा आप जीवन में कितनी बातें बताऊँ, जब माँ छोड़ जाती है तो कई चीज़ें ऐसी होती हैं जो मिस करना पड़ता है, और मिस करने के बाद हम उसको अपना लेते हैं कि अब ऐसा है तो ऐसे ही होगा। लेकिन मैं ये कहूँगा कि जो भी भगवान ने सोचा है हमारे लिए या किसी के आपके लिए, वो सब अच्छा ही सोचा। अगर कुछ गड़बड़ हुआ तो हम उसको इतनी ताकत रखना चाहिए कि हम उसको संभाल लें।
अच्छा पंडित जी, एक मेरी उत्सुकता जैसे पहले प्रश्न में थी वैसे ही उत्सुकता है, और दिलचस्प बात यह है कि जिन दो शहरों का मैं जिक्र करने जा रहा हूं उन दो शहरों से मेरा भी बड़ा विनम्रता से, मतलब इसको कोई आ, सिर्फ प्रसंगवश आप, वश आपको बता रहा हूं कि मेरा भी उन दोनों शहरों से बहुत आ, करीब का रिश्ता है। बनारस मेरा गांव है और मैं इलाहाबाद में पैदा हुआ, इलाहाबाद में मेरी पढ़ाई लिखाई हुई। इलाहाबाद आपका पैदाइश का शहर है, इलाहाबाद में आप पैदा हुए, लेकिन बनारस से आपका रिश्ता बड़ा कमाल का है और आपको तो आपके यार दोस्त, बहुत सारे संगी साथी बनारसी गुरु भी कहते हैं। ये बनारसी गुरु कहलाने के पीछे की कहानी क्या है, जरा हमसे साझा कीजिए।
अरे भाई, ये तो कहानी है। मैं इलाहाबाद में पैदा हुआ, वहाँ से अस्सी किलोमीटर वाराणसी है, और बनारसी कहने लगे क्योंकि इलाहाबादी तो कह नहीं सकते, इतना पॉपुलर नहीं, लेकिन बनारसी कहते हैं इसलिए कि बनारस की पाल, बनारस के संगीत गायक गायिका इतने प्रसिद्ध थे, इलाहाबाद को ऐसी प्रसिद्धि प्राप्त किसी को नहीं हुई, इसलिए बनारसी गुरु कहते थे। और मैं एक बात बता दूं आपको, मैं गुरु नहीं हूँ, न गुरु कभी होना चाहता हूँ और न होऊंगा। मैं अभी भी विद्यार्थी हूँ, विद्यार्थी रहूँगा, तभी मुझे लोग बहुत प्यार करते हैं।
बिल्कुल, मैंने आ, ये सुना था किस्सा एक बार कहीं पर, लेकिन चूंकि आज जैसा मैंने इंटरव्यू की शुरुआत में कहा था कि हमारा परम सौभाग्य है कि आपने हमारे लिए समय निकाला है, तो मुझे लगा कि मैं आपसे ही ये किस्सा क्यों ना सुन लूं। पंडित जी, बस आखिरी सवाल पूछ रहा हूं आपसे, और आ, मैं जानता हूं आपकी व्यस्तता को, लेकिन आ, आखिरी सवाल, और वो सवाल इसलिए क्योंकि जितने भी सब्सक्राइबर्स देश और दुनिया में इस इंटरव्यू को देखें उनको समझ में आए कि दरअसल संगीत साधना क्या है, और आप जैसे कलाकार जिन्होंने शास्त्रीय मंचों को जितना महकाया, वहां जो शास्त्रीय संगीत की महक को बिखेरा, शिव जी के साथ उतना ही आपका मधुर फिल्मी संगीत भी रहा। हम सब जानते हैं जो आपने कमाल के म्यूजिक डायरेक्शन में आपके जो आ, गाने बने हैं वो हमेशा मतलब ऐसा लगता है जैसे तरोताजा है। चलिए, मैं ज्यादा समय ना लेते हुए बस आखिरी प्रश्न आपसे विनम्रता से फिर यही पूछूंगा कि आजकल जो कलाकार शास्त्रीय संगीत की अलग-अलग विधाओं में तालीम ले रहे हैं, शिक्षा ले रहे हैं, उनको अगर आप कुछ बता सकें, उनको अगर आप कुछ कह सकें, उनको अगर आप कोई सीख दे सकें, तो हमारे लिए तो यह आशीर्वाद है ही है, उन तमाम कलाकारों के लिए आशीर्वाद स्वरूप आपकी कोई कुछ चंद बातें, चंद लाइनें।
सबसे पहले हमको ये ध्यान रखना है कि हमारे गुरु जो भगवान के समान हैं, उनकी, उनका आशीर्वाद बहुत आवश्यकता है हम सभी कलाकारों को। उसके अलावा जो उनके में शक्ति है संगीत की, वो आपको देख के ही उनको क्या कहते हैं कि उनको बहुत खुशी होती है और खुशी होगी। तो मैं तो यही कहूँगा कि अगर अपने आप को अच्छा रखना है तो अपने गुरु की भक्ति करनी है, संगीत की भक्ति करनी है, क्योंकि मैं संगीत प्यार करता हूँ। संगीत मेरे जीवन का एक, एक नहीं सारा ही अंग है। तो मैं चाहता हूँ कि गुरु को अगर खुश रहेंगे तो संगीत हमेशा आपके पास परिपूर्ण रहेगा।
पंडित जी, आपने हमारे लिए समय निकाला, आपका तहे दिल से बहुत बहुत आभार। और बहुत दिन से मैं ये प्रयास कर रहा था कि आपसे संपर्क करूं, आपसे बातचीत करूं। आपका स्नेह हमारी संस्था को मिलता रहा है, वो चाहे रागगिरी पुस्तक की बात हो, चाहे रागगिरी के कैलेंडर्स हो, आपने हमेशा हमारा हौसला बढ़ाया है। ऐसे ही हमारे हौसले को बढ़ाते रहें। और मैं आपको एक बार पुनः बहुत बहुत धन्यवाद ज्ञापित करता हूं और बहुत ही विनम्रता से आपको इस बात के लिए शुभकामनाएं देता हूं कि आपने जो आखिर में कहा कि संगीत के शिक्षार्थियों को किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, यह आपका संदेश पूरी दुनिया में फैले। इन्हीं शब्दों के साथ एक बार पुनः आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे पंडित हरिप्रसाद चौरसिया। और जैसा मैंने इस इंटरव्यू की शुरुआत में कहा था कि पूरी दुनिया में बांसुरी का एक और नाम ही है पंडित जी। पिछले कई महीनों से आपने गौर किया होगा कि हम आपको देश के तमाम मूर्धन्य कलाकारों से मिलाते हैं, उनके जीवन से आपका परिचय कराते हैं, उनकी संगीत साधना पर बातचीत करते हैं। आपसे गुजारिश यही है कि आप हमारे इस प्रयास को, क्योंकि रागगिरी सिर्फ एक कलाकार के इंटरव्यू भर का माध्यम नहीं, इंटरव्यू भर का प्रयास नहीं, बल्कि हमारी अगली पीढ़ी में हमारी शास्त्रीय संगीत की जड़ें मजबूत हों, उसकी महक पहुंचे, इसकी एक कोशिश है। हम अपने कलाकारों को जानें, पहचानें, उनको सम्मान करें, क्योंकि वो हमारे लिए किसी धरोहर से कम नहीं है। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल नोटिफिकेशन के लिए घंटी दबाइए, जिससे अगर हम कोई भी नया इंटरव्यू करें तो उसकी जानकारी आप तक पहुंचे। फिलहाल एक बार फिर आप सभी सब्सक्राइबर्स का बहुत बहुत धन्यवाद। और 2023 आने वाला है, 2023 में भी हम आपकी बहुत सारे ऐसे कलाकारों से मुलाकात कराएंगे। फिलहाल नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएं। मुझे इजाजत दीजिए, बहुत बहुत धन्यवाद।